जमीन कारोबारी अलकापूरी निवाशी अनिल यादव हत्या कांड का उत्भेदन गिरेडी पुलीस ने करते वे मुख्य आरोपी को गिरफतार कर लिया बुद्वार को एसपी दिपप कुमार शर्मा ने इसकी जान करे दी बताया कि घटना को अंजाम देने वाला आरोपी बेजू रविदास को गिरफतार कर लिया गया है बुद्वार के सुभार जब आकरोस्त लोगों ने आरोपी की गिरफतारी की मान को लेकर गिरेडी टावर चौक के पास जाम कर दिया था इसके बाद पुलिस ने जब बताया कि आरोपी की गिरफतारी हो गई है तो लोगों ने सड़क जाम हटा लिया हत्या के संबद में गिरेडी पुलिस ने बताया कि अनिल यादव हत्याकान के मुख्या आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है उसके पास से भुजाली भी बरामद हुआ है मिली जानकारी के नुसार बारदाद को अंजाम दिये जाने के बाद से ही S.I.T. टीम ने छापमारी सुरू कर दी थी कई महत्वपून जानकारिया मिलने के बाद पुलिस ने हत्याकांट के मुख्या आरोपी को गिरफतार कर लिया है हत्या में प्रयूक त भुजाली भी बरामद हो गया है साथी साथ जिस वाहन से शव को ढोकर जिले के पीड टार इलाके में फेका गया था उसे भी जब्द कर लिया गया है बताया जाता है कि पैसे की लेंदेन को लेकर आरोपी के साथ मेरे तक अनिल का ववाद हुआ था जिसके बाद उसकी हत्या कर दी गई जानकारी के मताबिक पुलिस ने पूछता अच के लिए कुछ अनिये लोगों को भी हिरासत में लिया है पुलिस ने मामले का खुलासा करते वे बताया कि पैसे की लेंदेन में हुए ववाद के वजह से घटना को अंजाम दिया गया था उन्होंने कहा कि मंगलवार लगभग दोफैर तीन बजे के आसपास अनियल का शव पी टाट इलाके से बारामत किया गया और रात आट बजे उसके शव की सिनाक्त हुई इसके बाद S.P.K. निर्देश पर S.I.T. का गठन हुआ और महस चंद घंटे के भीतर आरोपी बेजू रविदास को गिरफतार कर लिया गया बेजू रविदास सरिया में सरकारी सेवक के रूप में कारे रथ है बताया जाता है कि अनियल यादव बेजू रविदास के घर पैसे लेने गया था जहां दोनों के भीत जड़ाप हुई इसके बाद गुस्से में आकर बेजू रविदास ने अनियल यादव की हत्या कर द क्रेंडर्ग चारे में बगले के शाथ नहीं जा सकता है उन्हेकन के लंगराने आपड़ देए है कि उनुए वार देनुए पतन एक उन्हेंकर कि भी.